में। तो मैं ज़्यादा लंबा आज नहीं लेना चाहता हूँ मैसेज को, आ, लेकिन मैं ज़रूर एक बात पे फोकस करना चाहता हूँ और वो है नंबर वन होगा बाइबल का जो कैलेंडर, Biblical Calendar जो कहते हैं, उस पे हम लोग थोड़ा देखेंगे उसके बारे में। और उसके बाद हम लोग ये महीना जो है बिब्लिकल महीना, और ये बिब्लिकल महीना जो है इसको कहते हैं निसान का महीना, इसके बारे में हम लोग थोड़ा बात करेंगे पासओवर के तैयारी में। और अंत में मैं आपको थोड़ा बताऊंगा कि पासओवर का फूड का प्रेपरेशन वगैरह के के बारे में, क्योंकि हम लोग को वो माहौल क्रिएट करना इम्पोर्टेंट है, ज़रूरी है, क्योंकि ये महीने का सबसे पीक, जो सबसे महत्वपूर्ण समय है वो है पासओवर, जिसको मराठी में बोलते हैं वलांडनाचा सन, हिंदी में कहते हैं उसको फसह का का त्योहार। एंड I will start इससे बात करने के से इस इस वचन से मैं स्टार्ट करूंगा जो आपको मिलेगा निर्गमन के किताब में, और वो है बारह अध्याय, और हम लोग फर्स्ट सेकंड थर्ड वर्स हम लोग देखने वाले हैं, जिससे हम लोग देखेंगे परमेश्वर के कैलेंडर, परमेश्वर का नया साल और परमेश्वर का जो सीजन्स के बारे में, मौसम के बारे में हम लोग थोड़ा यहाँ पे देखेंगे। तो आपकी स्क्रीन पे आपको दिखता होगा निर्गमन बारह पहला और दूसरा जो वचन है, जहां पे लिखा है, फिर यहोवा ने मिस्र देश में मोशे और आरोन से कहा, मैं मूसा नहीं कहूंगा, मैं मोशे कहूंगा बिकॉज वो ओरिजिनल नाम है। परमेश्वर ने मोशे और आरोन से कहा कि ये महीना तुम लोगों के लिए आरंभ का ठहरे, अर्थात वर्ष का पहला महीना यही ठहरे। हाँ, परमेश्वर क्या कह रहे हैं कि ये महीना आपके लिए पहला महीना होने वाला है, वर्ष का पहला महीना, the first month of the year. और अगर ये महीना परमेश्वर के हिसाब से पहला महीना है, first month of the year, तो फिर हमें आपको कहना चाहिए एक बात, और वो है happy new year.
Yeah.
Happy new year. So अगर आप हमें ग्रीट करना चाहते हैं, आप प्लीज अनम्यूट करके आप कह सकते हैं हमें या सबको happy new year.
Happy New Year. Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year to everyone.
Happy New Year. Happy New Year, brother.
Thank
Happy New Year.
Yeah, brother.
you, thank you.
To everyone.
Okay,
Happy New Year, everyone.
अब अब इसको थोड़ा एक्सप्लेन करेंगे। Thank you for the wishes and आप कई लोग जो कई साल से आ, हम लोग सब साथ में हैं, आप जानते हैं इस सीजन को कि ये biblical new year, biblical new year, biblical new महीना और पासओवर का समय के बारे में, लेकिन आज हम लोग उसको थोड़ा और गहराई में देखेंगे। तो परमेश्वर कह रहे हैं कि ये महीना आपके लिए साल का पहला महीना होगा और ये जनवरी का महीना नहीं था, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि बाइबल का जो कैलेंडर है वो जनवरी से दिसंबर का कैलेंडर नहीं है। बाइबल का कैलेंडर अलग है, उसके बारे में हम लोग थोड़ा देखेंगे अभी। लेकिन परमेश्वर एक्चुअली क्या कह रहे थे मोशे और आरोन इज़राइल को, और इज़राइल के द्वारा हम लोग सबको जो परमेश्वर के परिवार में हम लोग ऐड हो चुके हैं, हम लोग सबसे परमेश्वर बात कर रहे हैं, सिर्फ इज़राइल से नहीं, सिर्फ मोशे से नहीं, सिर्फ आरोन से नहीं, लेकिन सबसे जो परमेश्वर के परिवार में है। परमेश्वर कह रहे हैं कि देखो ये महीना आपके लिए साल का पहला महीना होगा। अब ये कौन सा महीना था? क्योंकि ये दिसंबर नहीं था, ये जनवरी नहीं था, ये था बाइबल के according to the Bible, according to the word of God, ये था अबीब का समय। अबीब मतलब स्प्रिंग, हिब्रू में अबीब का मतलब है स्प्रिंग सीजन, और मॉडर्न हिब्रू लैंग्वेज में इसको Nisan कहते हैं। तो सिर्फ नाम चेंज हुआ है, लेकिन समय वही है, कैलकुलेशन वही है, और उस कैलकुलेशन के बारे में हम हम लोग थोड़ा देखने वाले हैं इस समय। So we'll spend little time, मैं थोड़ा धीरे जाऊंगा, कुछ कुछ बातें मैं बार बार रिपीट भी करूंगा, क्योंकि मैं चाहता हूं कि हम लोग सब एब्जॉर्ब करें। हम लोग सिर्फ अंत में ना कहे कि इट वाज गुड, लेकिन हमारी जिंदगी में वो एब्जॉर्ब हो जाए, हम दूसरे को भी सिखा पाए और हमारे uh, हमारे जिंदगी में एक थोड़ा एक एक एडिशन हो जाए, ताकि we can understand the Bible एक थोड़ी और बेहतर तरीके से। ये मेरी कोशिश होगी आज, इसलिए मैं थोड़ा धीरे जाऊंगा, लेकिन काफी है मटेरियल है हमारे पास आज कवर करने के लिए, लेकिन ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि हम समझे हम क्या कर रहे हैं। अब ये कौन से महीने की बात हो रही है यहाँ पे? अब देखिए बारह अध्याय पे हम लोग जब आए हैं निर्गमन में या एक्सोडस की किताब में, तब तक परमेश्वर ने ऑलरेडी नौ पीढ़ी परमेश्वर लेके आए, right? Nine plagues God brought upon the land of Egypt, मिस्र देश पे, और अब दसवां वाला होने वाला था। और परमेश्वर कह रहे थे मोशे को कि देखो ये महीने के चौदहवें दिन पे तुम फसह का त्योहार मनाओगे, तुम मेमने को काटोगे, उसके लहू तुम लगाओगे अपने घर के फाटकों पर ऊपर और दोनों चौखट पर, on the sides you will put it like this. और मैं पास ओवर करूँगा, मैं जाऊँगा मिस्र देश के ऊपर से, जहाँ पे मैं लहू देखूँगा वो घर बच जाएगा, जहाँ पे मैं लहू नहीं देखूँगा उस घर के का पहला जो पुत्र है, पहला जो का जो फर्स्ट, उनको मैं मारूँगा। The Lord is saying that. तो ये हम लोग समझते कि ये जो महीना है, जो पहला महीना है, वो पास ओवर से कनेक्टेड है, फसह से वो कनेक्टेड है। और फसह का महीना साल का पहला महीना होता है, क्योंकि यहाँ से हम लोग फीस को गिनते हैं, यहाँ से हम लोग परमेश्वर का जो समय है को हम लोग गिनते हैं ये महीने से। तो हम लोग थोड़ा देखेंगे बाइबल का कैलेंडर के बारे में अभी। अब जो आपके स्क्रीन पे जो आने वाला है, जो आप, आप इस समय देख रहे होंगे, वो है एक पूरा फीस के बारे में। जो आप यहाँ, यहाँ ऊपर से देखेंगे तो हरे रंग में आप तीन महीने देख रहे हैं, निसान, यार और सिवान। <clears throat> ये है स्प्रिंग का समय। और फिर हम लोग देखते हैं समर का समय स्टार्ट होता है, तमूज, आव और एलुल। उसके बाद हम लोग देखते हैं तिशरे, हिश्वान, किसलेव, और फिर लास्ट थ्री मंथ्स तेवेत, शबात और अदार। आपको याद होगा हम लोग ने पिछले महीने में हम लोग ने पुरीम का त्योहार हम लोग ने मनाया था और एस्तर की किताब से हम लोग ने टीचिंग भी लिया था। जादव फैमिली ने ड्रामा भी किया था उसके बारे में, पुरीम का ड्रामा हम लोग ने देखा था। वो था अदार महीना, साल का आखिरी महीना बाइबल के कैलेंडर के आधार पे। और अब हम लोग आ गए हैं Nisan महीने में, जिसको बाइबल में कहते हैं अबीब महीना, स्प्रिंग का मंथ, जो तीस दिन का महीना है। और ये महीने में हम लोग पास ओवर देखते हैं। अब हम लोग अब देखने वाले हैं कि बाइबल में ये महीनों के, के बारे में हम लोग जिक्र देखते हैं या नहीं देखते हैं, क्योंकि हम लोग को जो भी करना है कल्चर के हिसाब से नहीं, हम लोग को बाइबल के हिसाब से हम लोग को करना है। तो मैं आपको तीन वचन दिखाने वाला हूँ स्क्रीन पे, इंग्लिश में आएगी, लेकिन मैं रिक्वेस्ट करूँगा किसी को, सिस्टर संगीता या सिस्टर आराधना, एनीबडी जो हमें हेल्प करे हिंदी का वचन निकालने के लिए। Who is going to help me? कोई है?
जी ब्रदर, मैं हूँ Sangeeta।
Okay, thank you sister Sangeeta. तो दूसरा इतिहास पांचवा अध्याय और तीसरा वचन को हम लोग देखेंगे, जो स्क्रीन पे है इंग्लिश में।
जी ब्रदर।
और यहाँ पे लिखा all the people of Israel assembled before the king at the festival in the seventh month. मतलब यहाँ पे लिखा है सातवें महीने का कोई तो त्योहार के बारे में। आप पढ़ लेंगे सिस्टर?
जी, सब इस्राएली पुरुष सातवें महीने के पर्व के समय राजा के पास इकट्ठा हुए।
सातवें महीने का परब, आपको याद होगा सातवां महीना कौन सा है। मैं वापस जा रहा हूँ उसी चार्ट पे। आप देखिए सातवां महीना, पहला निसान, दूसरा इयार, तीसरा सिवान, तमूज चौथा, अब पांचवा, एलुल छठा। सातवां महीना कौन सा है? तिशरे, तिशरे का महीना। और हम लोग को पता है कि तिशरे का महीने का फर्स्ट डे क्या था? The the feast of trumpets, जिसको कहते हैं तुतारीचा सन। Okay, the feast of trumpets या रोश हशना कहते हैं, the first day of the civil new year. अब हम लोग देख रहे हैं निसान में first day of religious new year, और यहाँ तिशरे में हम लोग देखते हैं first day of civil new year. जैसे मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा, जैसे हम लोग आज इंडिया में भी देखते हैं फर्स्ट ऑफ जनवरी जो है वो first day of calendar year है, लेकिन first of April accounting new year है, क्योंकि बुक सब क्लोज होते हैं थर्टी फर्स्ट मार्च को। Accounting new year first of April को स्टार्ट होता है। तो हम लोग भी देखते हैं यहाँ पे मल्टीपल न्यू ईयर्स हम लोग इंडिया में भी सेलिब्रेट करते हैं, और इसराइल में भी वही सिस्टम है। एग्रीकल्चरल न्यू ईयर एक अलग होता है, बिब्लिकल या स्क्रिप्चरल न्यू ईयर अलग होता है। तो फर्स्ट ऑफ तिशरी जो कहते हैं वो है रोश हशना के दिन, फीस्ट ऑफ ट्रम्पेट्स का दिन। और यहाँ पे हम लोग क्या देख रहे हैं ये वचन में, पहला दूसरा सॉरी दूसरा इतिहास पाँच तीन में कि लोग इकट्ठा इकट्ठा हुए राजा के सामने सातवें महीने के परब में। ओके, तो वो पहला वचन हम लोग ने देख लिया। दूसरा आप खोल लीजिए प्लीज जकरिया की किताब, जकरिया सात एक।
फिर दारा राजा के चौथे वर्ष के किसलेव नामक नौवें महीने के चौथे दिन को यहोवा का वचन जकरिया के पास पहुँचा।
हम्म अब देखिए यहाँ पे जकरिया बता रहा है हमें कि नौवां महीना कौन सा है। हम लोग जब सोचते हैं नॉर्मली हम लोग देखते हैं बाइबल में नौवां महीना, नौवां महीना मतलब सितंबर, लेकिन यहाँ पे जकरिया हमें खुद बता रहा है कि नौवां महीना कौन सा है, किसलेव का महीना था।
किसलेव।
ओके, दोबारा चार्ट में मैं जा रहा हूं। देखिए नौवां महीना कहाँ पे आपको दिख रहा है, यहाँ पे किसलेव, नाइन्थ मंथ।
राइट? और फिर ब्लू सेक्शन है टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ मंथ। तो बराबर से यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं बाइबल के अनुसार नौवां महीना कौन सा था? किसलेव का महीना, according to the biblical calendar. और एक वचन देखेंगे और वो है एस्तर की किताब में, एस्तर आठ और नौवां वचन, जहाँ पे लिखा है the king secretaries were summoned at that time on the 23rd day of the third month, the month of Sivan.
उसी समय अर्थात सिवान नामक तीसरे महीने के तेईसवें दिन को राजा के लेखक बुलवाए गए।
कौन सा महीना यहाँ पे लिखा है? नंबर तीसरा, राइट, तीसरा महीना तेईसवें दिन, लेकिन तीसरे महीने का नाम भी लिखा है यहाँ पे और वो है सिवान।
तीसरे महीने के तेईसवें दिन को सिवान।
वो मार्च नहीं है, वो है सिवान। अभी देखिए मेरे चार्ट पे यहाँ पे तीसरा महीना निसान पहला है, ईआर सेकंड है और तीसरा है सिवान, हरा रंग में। The third month is the month of Sivan, जो हमें बुक ऑफ एस्तर भी वही बात हमें बता रहा है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पे कि बाइबल के महीने के अनुसार अगर हम लोग जाएँ तो न्यू ईयर जो परमेश्वर ने मोशे, आरोन, इज़राइल और सारे अपने सारे बच्चों से कहा कि your first year will be, your first month will be Nisan, या अभी बाइबल के लैंग्वेज में मॉडर्न हिब्रू में इसको निसान का महीना हम लोग कहलाएँगे। तो आ, हम लोग इस महीने के बारे में और थोड़ा हम लोग देखने वाले हैं। बट बिफोर दैट मैं जस्ट आपको थोड़ा बाइबल के कैलेंडर का कैलकुलेशन के बारे में हम लोग जल्दी से थोड़ा कुछ पॉइंट्स कवर करेंगे ताकि हम लोग रिलेट कर पाएँ जिस चीज को हम लोग देख रहे हैं और क्यों हम लोग इस पे इतना समय बिता रहे हैं। तो बाइबल का जो कैलेंडर है जिसमें हम लोग देखते हैं biblical day, biblical seasons, biblical months, biblical Shabbat, वो सब। तो पहले चीज हम लोग देखेंगे, हर बार जब हम लोग बाइबल की कैलेंडर के बारे में हम लोग देखते हैं वो हमेशा एग्रीकल्चर या फसल के बारे में, अब it's how do I say agriculture, agricultural calendar ही है। अगर आप समझ रहे हैं कि मैं क्या कह रहा हूँ, एज अ फार्मर कोई भी समझ जाएगा कि इट इज अबाउट एग्रीकल्चर, क्योंकि बाइबल में हम लोग देखते हैं कि प्राइमरी एक्टिविटी, सब one of the important activities हम लोग देखते हैं बाइबल में, वो था एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज। तो बिब्लिकल कैलेंडर जो है वो एग्रीकल्चरल एक्टिविटी है। दूसरी बात हम लोग देखने वाले हैं और वो है बिब्लिकल डे जब शुरुआत होता है वो बारह बजे रात को शुरुआत नहीं होता है, उसका शुरुआत नहीं होता है। हम लोग जब आज के दिन देखते हैं या हमारे मोबाइल्स पे आ, जब हम लोग आ, समय गिनते हैं, just give me a mobile please, या मोबाइल पे हम लोग जब समय देखते हैं तो तो मोबाइल के समय में द डे चेंजेस बारह बजे रात को, या आपके घड़ी पे भी, आपके लैपटॉप या कंप्यूटर पे या कोई भी घड़ी, हम लोग देखते हैं कि आ, समय बदल जाता है, दिन बदल जाता है बारह बजे रात को। लेकिन बाइबल के कैलेंडर के अनुसार बारह बजे रात को नहीं, लेकिन सनडाउन, जब धूप, when the sun goes down, जब धूप टहल जाता है, उस समय नया एक दिन का अंत हो जाता है और नया दिन का शुरुआत हो जाता है। और अगर आपको उसका उदाहरण देखना है तो आपकी स्क्रीन पे नहीं आएगी, लेकिन आ, मैं जस्ट बाइबल खोल के आपको बता देता हूं। आप खोलिए मेरे साथ जेनेसिस, उत्पत्ति के किताब में पहला अध्याय, एंड वहां से सिस्टर संगीता आप पढ़ लीजिए प्लीज। आप पांचवा वचन पढ़ लीजिए।
और परमेश्वर ने उजियाले को दिन और अंधियारे को रात कहा, तथा साँझ हुई फिर भोर हुआ।
कब क्या हुई पहले?
साँझ हुई, इवनिंग हुआ
मतलब शाम, इवनिंग हुआ और फिर दिन हुआ, और उसको कहा गया one day, day one.
पहला।
Okay, फिर आप आठवां वचन अगर पढ़ लेंगे।
और परमेश्वर ने उस अंतर को आकाश कहा, तथा साँझ हुई फिर भोर हुआ, इस प्रकार दूसरा दिन हो गया।
हम्म ओके, तो और सेम चीज आप देखोगे तेरह वचन में भी वही लिखा है, उन्नीस वचन में भी वही लिखा है। तो हम लोग क्या देखते हैं कि पहला क्या हुआ, शाम आई और फिर और फिर दिन हुआ, डे वन।
शाम आई
शाम आया फिर दिन हुआ, डे टू। शाम आया फिर दिन आया, डे थ्री। तो हम लोग देखते कि बाइबल के के टाइमिंग या बाइबल का दिन जब कब, कब स्टार्ट होता है, जब धूप टहल जाता है, like when the sun goes down. I I don't know my language is right, लेकिन the previous day.
The previous day, the previous day, not the following day, वो एक्सप्लेन करना।
हाँ हाँ, तो ओके, बेस्ट वे मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि ट्यूसडे कब स्टार्ट होता है। ओके, ट्यूसडे स्टार्ट होगा जब मंडे अंत होगा, मतलब मंडे शाम को ट्यूसडे स्टार्ट होता है छह बजे, या सनडाउन अगर सात बजे हुआ, समर के समय में थोड़ा लेट होता है, विंटर के समय में थोड़ा जल्दी हो जाता है।
छह बजे।
लेकिन अगर आपको देखना है कि ट्यूसडे कब स्टार्ट हुआ, हम लोग देखते हैं कि बारह बजे रात को होता है हमारे कैलेंडर्स पे या हमारे घड़ी पे। बाइबल के सिस्टम पे मंडे शाम को जब सन, जब धूप बैठ जाता है, तब ढल जाता है।
डल। ढल जाता है, हाँ।
ओके, थैंक यू। जब धूप ढल जाता है तो ट्यूसडे या मंगलवार स्टार्ट होता है। तो बुधवार कब स्टार्ट होगा? ट्यूसडे शाम को जब धूप ढल जाता है तो बुधवार स्टार्ट हो गया। मतलब वो हो छह बजे हो सकता है, साढ़े छह बजे हो सकता है, सात बजे हो सकता है। और इसलिए बार बार हर शबात में जब हम लोग कैंडल लाइटिंग करते हैं, एग्जैक्ट टाइम हम लोग कहते हैं कि कभी क, कभी वो सात बज के बत्तीस मिनट पे होगा या आठ बज के ग्यारह मिनट पे हो रहा है। क्यों हम लोग ये ऐसे करते हैं? क्योंकि एग्जैक्टली उस समय जब जब गवर्नमेंट या वेदर ब्यूरो डिक्लेयर कर रहा है कि धूप ढल रहा है उस समय, तो एक दिन बंद हुआ और नया दिन स्टार्ट होता है। और ऑफ कोर्स हम लोग यहाँ पे शबात ऑब्जर्व करते हैं, शबात का टाइमिंग ऑब्जर्व करते हैं यरूशलेम के टाइमिंग के अनुसार। ओके, सो ये एक सेकंड बात हम लोग ने देख लिया कि बिब्लिकल डे शाम को स्टार्ट होता है और नया दिन उसी समय स्टार्ट होता है, उसके स्टार्ट बिब्लिकल डे शाम को एंड होता है और नया दिन शाम को स्टार्ट हो जाता है। ओके, अब सबसे महत्वपूर्ण दिन Biblical Calendar के अनुसार कौन सा है? और वो है शबात। शबात, और उसको कहते हैं हम लोग सातवां दिन। और शबात जो है वो संडे नहीं है, शबात इज सैटरडे,
सैटरडे।
सातवां दिन। कोई भी बाइबल में आप देखिए, कोई भी ट्रांसलेशन में आप देखेंगे, नए नियम में भी सातवां दिन शबात सैटरडे है। संडे को कहते हैं first day of the week. आप कोई भी गॉस्पेल खोल लीजिए, Matthew, Mark, Luke, John, last chapter, हर गॉस्पेल में लास्ट चैप्टर का पहला वचन में आप सेम बात देखोगे कि हफ्ते का के पहले दिन पे यीशु मसीह जी उठ गए। He was resurrected on the first day of the week, मतलब Sunday, Sunday, not on Monday. First day of the week था संडे, मतलब सातवां दिन कौन सा है? न्यू टेस्टामेंट में भी वो है शबात, विच इज सैटरडे. ओके, और एक बात मैं कहूँगा कि बाइबल के कैलेंडर में हम लोग Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday नहीं देखते हैं, लेकिन बाइबल के कैलेंडर में हम लोग दिन के नंबर्स देखते हैं। हर दिन का नंबर होता है, मतलब कहते हैं day number one, day number two, day number three, day number four, day number five, day number six, और डे नंबर सेवन नहीं होता है, शबात होता है।
I hope I am clear. तो हिब्रू में इसको दिन को कहते हैं योम। दिन इन हिब्रू इज कॉल्ड योम। और संडे फर्स्ट डे है योम रिशोन, हेड ऑफ द वीक। दूसरा दिन योम शनी, सेकंड डे। तीसरा दिन योम श्लिशी, थर्ड डे। तो हम लोग सेकंड डे सब सुनेंगे, सेकंड डे, सेकंड डे, हाँ second day Monday, third day Tuesday, sixth day Friday, और फिर सेवेंथ डे नहीं कहेंगे, कहेंगे क्या? शब्बात। तो अगर बिब्लिकल लैंग्वेज के अनुसार बात करना है तो इस तरीके से बिब्लिकल लैंग्वेज हम लोग देखते हैं। जब हम लोग बाइबल में भी देखेंगे first day of the week, जो हम लोग गॉस्पेल्स में भी देखते हैं, second day of the week, ये बाइबल का लैंग्वेज या बाइबल का कैलकुलेशन इस तरीके से होता है। ओके, अब मैं आगे जाऊंगा और एक पॉइंट में कि बाइबल के सीजन्स, बाइबल के मौसम हम लोग देखते हैं, वो है परमेश्वर के फीस, परमेश्वर के त्योहार, जिसके ही-, हिब्रू में हम लोग कहते हैं उसको मोएदिम, परमेश्वर के भेंटने का समय। हर सातवां साल को कहते हैं शमिता। इसमें नहीं जाएंगे डिटेल में, जस्ट आपकी जानकारी के लिए मैं कह रहा हूं। हर पचासवां साल उसको हम लोग कहते हैं जुबली ईयर या योवेल। बाइबल के कैलेंडर में तीन सौ चौपन दिन है, 365 डेज नहीं है, 365 दिन नहीं है। हमारे Calendar में जनवरी टू दिसंबर में 365 दिन है या 364 और लीप ईयर वगैरह का कैलकुलेशन हो जाता है। लेकिन बाइबल के कैलेंडर में 354, तीन सौ चौपन दिन है और उसका एडजस्टमेंट फिर बाद में हो जाता, हो जाता है, वो according to the moon, according to the sun. उस टेक्निकल चीजों में हम लोग नहीं जाएंगे इस समय, लेकिन इसलिए हम लोग देखते हैं कि, अ, कभी कभार, कई कभार क्या, ऑलमोस्ट एवरी ईयर मैच नहीं होते हैं, क्योंकि हमारा कैलेंडर के हिसाब से ज-, जिस पे कैथोलिक चर्च चल रहा है and in fact entire western Christian church उसी पे चल रहा है, और वो है सोलर कैलेंडर के हिसाब से, धूप के कैलेंडर के अनुसार। इसलिए गुड फ्राइडे और पासओवर मैच नहीं होता है। इसलिए हम लोग देखते हैं कि, अ, हर साल, अम, बाइबल के फीस हम लोग सोचते हैं कि अरे इसका दिन बदल गया। एक्चुअली दिन बदला नहीं है, क्योंकि बाइबल के कैलेंडर के अनुसार वो सेम डे पे हो रहा है, लेकिन क्योंकि बाइबल के कैलेंडर में तीन सौ चौपन दिन है और हम लोग हमारे जो डे टू डे लाइफ का जो कैलेंडर है उस पे तीन सौ पैंसठ दिन है, तो वो मैच नहीं हो रहा है हर साल। लेकिन अगर हम बाइबल के कैलेंडर को भी आ-, सामने रखेंगे दोनों साइड बाय साइड, तो हम लोग समझ पाएंगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि बाइबल का जो कैलेंडर है वो परमेश्वर का कैलेंडर है।
हम लोग यह नहीं कह सकते कि ये यहूदी Calendar है, नहीं, it is not a Jewish calendar, it is God's calendar. ये परमेश्वर का Calendar है और परमेश्वर का Calendar परमेश्वर के सारों बच्चों के लिए है। अब ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि हमारा जो जनवरी टू दिसंबर बुरा Calendar है, शैतान का है, वो सब मैं नहीं कह रहा हूँ। अच्छा ही Calendar है, उसका भी कैलकुलेशन अच्छा ही है, लेकिन बाइबल का Calendar वो नहीं है। बाइबल का Calendar को हम लोग ने इस समय हम लोग ने देखा है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं दोबारा कह रहा हूँ कि ये Calendar परमेश्वर ने स्थापित किया। और अब अब हम लोग वही बैकग्राउंड से और एक बार इसको देखेंगे। निर्गमन 12 और 1, परमेश्वर ने मोशे और आरोन से कहा कि ये महीना तुम्हारे साल का पहला महीना होगा। This will be the start of the year for you. और इसलिए हम लोग ने अभी अपने हम लोग सबको हम लोग ने कहा हैप्पी न्यू ईयर। अब देखिए हम लोग आ-, आगे जाएँगे और एक वचन देखेंगे। अम, अनुवाद की किताब में व्यवस्था विवरण ड्यूटेरोनॉमी चैप्टर 16, 16 और एक वचन में, जहाँ पे परमेश्वर कह रहे हैं, परमेश्वर हुक्म दे रहे हैं अपने लोगों को कि observe the month of Aviv and keep the Passover. Aviv के महीने का स्मरण करके अपने परमेश्वर यहोवा के लिए फसह का पर्व मनाना। परमेश्वर हुक्म दे रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि परमेश्वर कह रहे हैं अबीब महीने में मैं तेरे परमेश्वर यहोवा रात को तुझे मिस्र से निकाल लाया। The month of Abib और the month of Nisan, जो मॉडर्न हिब्रू में निसान कहते हैं, बिब्लिकल हिब्रू में उसको अबीब कहते थे। लेकिन मैं दोबारा कह रहा हूँ, वो समय चेंज नहीं हुआ, कैलकुलेशन सेम है, सिर्फ नाम चेंज हुआ। उस समय अबीब बोलते थे, आज के दिन निसान इसको कहते हैं। परमेश्वर का हुक्म है कि इस महीने को तुम मनाओ। मैं दोबारा कह रहा हूँ कि परमेश्वर के जो हुक्म है सिर्फ जूस के लिए नहीं, सिर्फ इज़राइल के लिए नहीं, लेकिन परमेश्वर के सारे बच्चों के लिए है। अगर हम मानते बाइबल को, अगर हम मानते परमेश्वर को, अगर हम मानते अब्राहम, इसहाक और पर, और याकूब के परमेश्वर को, तो वही परमेश्वर हमें कह रहे हैं कि ये महीना तुम मनाओ और फसह के त्योहार को तुम मनाओ। परमेश्वर हमें कह रहे हैं अपने वचन में। ओके, और एक वचन हम लोग देखेंगे और वो है निर्गमन के किताब में, निर्गमन 40 और 17। एंड, uh, मैं रिक्वेस्ट करूँगा सिस्टर संगीता को कि प्लीज आप पढ़ लीजिए प्लीज इसको, निर्गमन सत्रह, 40 और 17 वचन को।
चालीस।
स्क्रीन पे भी है।
जी। और दूसरे वर्ष के पहले महीने के पहले दिन को निवास खड़ा किया गया।
हम्म। ओके, अब देखिए हम लोग देखने वाले हैं कि इस महीने में बाइबल के कुछ कुछ इवेंट्स जो हुए थे, क्या क्या हुआ। और पहला चीज यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं, ऑफ कोर्स हम लोग ने देखा कि यही महीने में फसह का, का समय था और उसमें हम लोग वापस आने वाले हैं, will come back to the Passover. लेकिन हम लोग और भी दो तीन बातें हम लोग देखेंगे, दो तीन बातें क्या उससे ज्यादा ही देखने वाले हैं एक्चुअली। तो पहले चीज देख रहे हैं कि यहाँ पे परमेश्वर कह रहे हैं, परमेश्वर के वचन में परमेश्वर कह रहे हैं कि उस महीने में, कौन से महीने में? पहले महीने में, फर्स्ट मंथ, फर्स्ट मंथ कौन सा है? अबीब, Nisan, जिस महीने में हम लोग अभी हैं।
निशान
ये महीने के पहले दिन में क्या हुआ? निवास मंडप को खड़ा किया गया।
खड़ा।
आपकी स्क्रीन पे आप देख रहे हैं निवास मंडप को, the tabernacle, the tabernacle of Moshe, परमेश्वर का रहने का स्थान। लास्ट वीक मैंने इसी पे बात किया था। मैंने क्या कहा था कि परमेश्वर ने क्यों बताया लोगों को कि इसको बनाओ, इस निवास मंडप को बनाओ, क्योंकि मैं अपने लोगों के साथ रहना चाहता हूं। हम लोग ने वही स्टडी किया था लास्ट वीक। और यहाँ पे लिखा गया है कि कौन से महीने पे और कौन से दिन पे इसको खड़ा किया गया था? पहले महीने के पहले दिन पे, मतलब Nisan या अबीब के पहले दिन पे, जो स्पिरिचुअल न्यू ईयर है, उस दिन पे हम लोग देखते हैं कि निवास मंडप को खड़ा किया गया था। क्यों नहीं हम लोग सेलिब्रेट करें? चर्चेस में हम लोग सेलिब्रेट करते हैं annual day of the church, anniversary of the church, Mother's Day celebrate होता है, विमेंस डे सेलिब्रेट होता है। इस दिन को क्यों नहीं हम लोग सेलिब्रेट करें कि ये दिन है जिस दिन को परमेश्वर ने मोशे को जो, जो टैबरनैकल या तंबू बनाने को कहा था, जहां पे उनका, उनकी उपस्थिति थी, उस दिन पे खड़ा किया गया था। हाउ इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट है कि नहीं? मेरे ख्याल से तो इंपॉर्टेंट जरूरी है, जरूर है। ओके, और क्या हुआ था इस महीने में? और ये हम लोग देखने वाले हैं दूसरे सैमुअल की किताब में, दूसरा सैमुअल ग्यारह अध्याय और पहला वचन, जहां पे हम लोग देखते हैं, It came to pass after the year was expired at the time when the kings go forth to battle. क्या लिखा है? जिस समय राजा लोग युद्ध करने को निकला करते थे, कब था? वर्ष के आरंभ में। मतलब हम लोग देखते हैं कि बाइबल के अनुसार लड़ने का भी समय था। हाँ, ऑफ कोर्स, सब उद्देशक in the book of Ecclesiastes में यही लिखा गया है कि लड़ने का भी समय होता है, प्यार का समय होता है, लड़ने का भी समय होता है। A time of peace, a time of war.
और यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि युद्ध का समय बाइबल खुद डिफाइन कर रहा है, और वो है साल का आरंभ का समय। बराबर है सिस्टर संगीता, आपके बाइबल में भी वही लिखा है, साल के आरंभ का समय।
जी पा जी जी भैया।
यस, और वो है यही महीना, it's the time of war. और आज के दिन आप इजराइल में भी देखेंगे तो आज के दिन भी युद्ध चल रहा है इजराइल और हमास, हमास टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन जो है, और Israel, the state of Israel, उनका युद्ध चल रहा है गाजा में। आ, इजराइल आज एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हो सकता है कल के दिन भी एक युद्ध शुरू हो जाएगा हिजबुल्लाह और ईरान के विरुद्ध। हो सकता है ये स्टार्ट होगा, हो सकता है ये शबात आज रात को, कल, एक हफ्ते में, पता नहीं। लेकिन द क्लाउड्स ऑफ वॉर हम लोग देख रहे हैं इजराइल के ऊपर इस समय। और यही हम लोग देखते हैं, ये समय था बाइबल में for the time of war. और एक वचन हम लोग देखेंगे वो है एजीकियल की किताब में, एजीकियल 30 अध्याय 20 और 21 वचन। एंड आप प्लीज पढ़ लीजिए सिस्टर।
तीस अध्याय।
हाँ, और 20 एंड 21।
फिर ग्यारहवें वर्ष के पहले महीने के सातवें दिन को।
एक मिनट, एक मिनट सिस्टर, कौन से महीने में?
जी। ग्यारह
पहले महीने।
पहले महीने में।
पहले महीने के।
ओके, आ, आगे पढ़ लीजिए।
ग्यारहवें वर्ष के पहले महीने के सातवें दिन को यहोवा का यह वचन मेरे पास पहुँचा।
हम्म,
हे मनुष्य के संतान, मैंने मिस्र के राजा फिरौन की भुजा तोड़ दी है।
तो परमेश्वर यहाँ पे अभी क्या कह रहे हैं यहाँ पे कि सुनो, मैंने फेरो, मिस्र दे-, मिस्र देश का जो राजा है फेरो, उसके हाथ को मैंने तोड़ दिया।
और देख,
कौन से दिन पे? कौन से दिन पे?
पहले महीने के सातवें दिन को।
पहले महीने के सातवें दिन को। क्या कभी कभार ना हम लोग, आई एम श्योर हम लोग ने ये वचन को बा-, बहुत बार पढ़ा होगा, लेकिन कभी कभार ये चीजें स्ट्राइक होती नहीं है कि कौन सा दिन कौन से समय में हुआ। लेकिन हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पे, परमेश्वर युद्ध कर रहे हैं फारो के साथ, और परमेश्वर कह रहे हैं मैंने फारो का हाथ को तोड़ दिया। कौन से दिन पे? सातवें दिन। और कौन से महीने पे? पहला महीना, अबीब या निसान के महीने में परमेश्वर कह रहे मैंने फारो का हाथ को मैंने तोड़ दिया।
आमेन। तो बार बार हम लोग देख रहे हैं इस महीने के बारे में। अब हम लोग नए नियम से एक वचन को हम लोग और एक इंसिडेंट को मैं आपको बताना चाहता हूँ, और वो है योहान का किताब में 11 अध्याय, John chapter 11। And this is a famous, ये बहुत फेमस चैप्टर है क्योंकि ये अध्याय में हम लोग देखते हैं कि यीशु मसीह का एक प्यारा मित्र जिसका नाम था लाजरस, क्या, क्या हुआ उसको?
लाजरस मर गया।
लाजरस मर गया बेचारा, जो बम्बैया लैंग्वेज में लोग कहते हैं ऑफ हो गया, <laughs> but, uh, in a respectable way हम लोग कहेंगे कि लाजर को परमेश्वर ने बुला लिया। अब बाइबल में क्या लिखा है कि जब यीशु मसीह को बताया गया तो यीशु मसीह का कोई रिएक्शन ही नहीं था। He was cool, he was relaxed. और फिर बाइबल में लिखा गया है कि 4 दिन के बाद वो वहाँ पे गए उनको विजिट करने, और उनके बहन को उन्होंने कहा कि मैं जाना चाहता हूँ, मैं देखना चाहता हूँ। आपको पता है क्या हुआ? परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह वहाँ पे गए लाजरस के कब्र पे, और यीशु मसीह ने बाहर खड़े होके कहा, लाजर बाहर आओ। अरे बाप रे, ये क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि 4 दिन हो गया है, बदबू आ रहा है वहाँ से, बाहर आओ मतलब क्या? और एक्चुअली वो बाहर आया। अब कई लोग जो इजराइल के ट्रिप के टूर में गए हैं, आपने देखा होगा इस कब्र को। मैं, मैंने देखा, मैं, हम लोग गए नीचे, उस कब्र में, एकदम नीचे, और इमेजिन किया होगा कि लाजर कहाँ कैसे ऊपर चल के आ गया होगा जहाँ पे यीशु मसीह खड़े थे वहाँ पे। ओके, तो खड़े थे वहाँ पे और वो आ गया वहाँ पे अपने पूरा जो, जो चारों उसके, all the with his grave clothes with them on. और फिर यीशु मसीह ने क्या कहा, उसके ग्रेव क्लोथ्स को हटा दो। उठ गया वो, ही इज अलाइव। आप लोग को पता है ये कहानी, राइट? अब कब हुआ ये, वो हम लोग देखने वाले हैं योहान 11 और 55 वचन में।
यहूदियों का फसह पर्व निकट था और बहुत से लोग फसह से पहले देहात से यरूशलेम को गए कि अपने आप को शुद्ध करें।
हम्म, हाँ, तो ये हम लोग देखते हैं कि लाजर के उठने के बाद इमीडिएटली हम लोग देख रहे हैं कि फसह का के बारे में लिखा है कि वो ठीक पास या नजदीक था, निकट था लिखा है। निकट ये नहीं मतलब कि वो 2 महीने के बाद होने वाला है, निकट मतलब अभी it's going to happen, just it's, uh, कुछ दिनों में होने वाला है। और एक्चुअली ये कौन से महीने में हुआ? लाजरस कब हुआ, कब जी उठा? यही महीने में।
अबीब या निसान के महीने में। अब देखिए, आप उनका परिस्थिति को समझिए। मरियम क्या सोच रहे थे, मार्था क्या सोच रहे थे कि हमारा भाई मर गया है, घर का कमाई कहाँ से आने वाला है, तकलीफ हो रहा है हमें, हमारा रबी को जब हम लोग ने बुलाया वो तो आया भी नहीं हमारे पास, लोग बैठे वहाँ पे, एक दिन निकल गया, दूसरा दिन निकल गया, तीसरा, और, और देखिए आज अभी लास्ट वीक भी हमारे भाई पास्टर विनोद के प्रिय डैडी परमेश्वर ने उन्हें घर बुलाया। और हम लोग जानते हैं कि जब किसी का आ, का आ, समय आ जाता है तो परिवार को कितना दुख लगता है, कितना तकलीफ हो जाता है। और और आप सोच सकते हैं कि मरियम और मार्था को कितना दुख लग गया होगा उस समय, और उन लोग क्या सोच क्या रहे थे। और उस सोच, उस विचार में, उस दुख के समय में कौन आया उनके पास? प्रभु यीशु मसीह आए उनके पास। और क्या किया प्रभु यीशु मसीह ने? प्रभु यीशु मसीह ने एक रेजरेक्शन किया उस समय लाजर का। और हम लोग यही कह सकते हैं कि हमारे जिंदगी में भी, अगर आपके जिंदगी में दुख है, मेरे जिंदगी में दुख है, तो हम लोग पहचान सकते हैं कि ये समय में, ये महीने में प्रभु यीशु मसीह हमारे लिए कुछ करने वाले हैं। This is a month of miracles. ये मिरेकल, ये चमत्कार का महीना है। हम लोग देखते हैं बाइबल में बार बार ये महीने में क्या हुआ, प्रभु प्रभु ने मोशे से कहा कि तंबू को खड़ा करो, मेरी उपस्थिति को खड़ा करो वहाँ पे। ये महीने में क्या हुआ, इज़राइल के लोग मिस्र देश से बाहर निकल के आए। ये महीने में क्या हुआ, परमेश्वर ने इज़राइल के लोगों को बचाया, लेकिन इजिप्ट के लोग को परमेश्वर ने मारा। ये महीने में क्या हुआ, हम लोग देखते हैं कि परमेश्वर कहते हैं कि मैंने फारो का हाथ को मैंने तोड़ दिया। ये महीने में क्या हुआ, परमेश्वर ने, प्रभु यीशु मसीह ने लाजरस को जिला दिया। हम लोग देखते हैं कि ये महीना जो है चमत्कार का महीना है। This is a month of miracles. अगर आप भी परमेश्वर से कुछ मांग रहे हैं, अगर आपकी जिंदगी में भी कुछ अगर तकलीफ है, हम लोग उसी विश्वास से कहेंगे परमेश्वर हम आपके कैलेंडर पे जीना चाहते हैं। अप्रैल नहीं है ये मेरे लिए, ये मेरे लिए है Nisan का महीना, ये मेरे लिए है अबीब का महीना, जिस महीने में परमेश्वर आपने बहुत से महान काम किया और आप मेरे जिंदगी में भी, मेरे परिवार में भी एक महान काम किए यही महीने में। आमेन।
Amen.
Amen.
Amen, amen.
यही महीने में,
Amen. Amen.
जैसे मैंने कहा, यही महीने में परमेश्वर के लोग लाल समुद्र को पार कर गए जमीन पे। समुद्र दो हिस्सा में बट गया।
The sea went into two parts और जेली की तरह दोनों साइड पे पानी जेली बन गया और खड़ा हो गया वहाँ पे। पानी दीवार बन गया और खड़ा हो गया वहाँ पे। और और परमेश्वर के 25 20 से 25 से 30 लाख लोग पार हो गए वहाँ पे सूखे ज़मीन पर। जब उन लोग वहाँ पे थे, अब सोचिए, उन लोग वहाँ पे थे, सामने समुद्र है, पीछे मिस्र और फारो की पूरी सेना वहाँ पे थी। और लोग सोच रहे ये क्या हो क्या रहा है? परमेश्वर अभी हमें लेके आए, कुछ दिन ही हुए, हमें बाहर लेके आए, और अब क्या क्या हो रहा है? हम लोग कहाँ जाएँ? समुद्र में जाएँ? और एक इंग्लिश का एक कहावत है जो यहाँ से ही आया है। It says you're caught between the devil and the deep sea. You're caught between the devil and the deep sea. मतलब आप शैतान एक तरफ़ और नीला समुद्र एक तरफ़, कहाँ जाए तो कहाँ जाए? शैतान के हाथ में कि समुद्र में जाए? कहाँ? मैं स्विमिंग भी आता नहीं है मुझे, कहाँ जाए? और परमेश्वर ने चमत्कार किया। कौन से महीने में? यही महीने में। आमेन। समुद्र खोल दिया परमेश्वर ने। Is the God who can open the ocean.
Amen.
परमेश्वर कहते हैं मेरे लिए कोई भी चीज असंभव नहीं है। Nothing's impossible for me, nothing. मैं, मैंने ही सब कुछ बनाया। परमेश्वर कह रहे I have made everything, just have faith, विश्वास रखो, and I will open it. और अगर आपकी जिंदगी में कोई स्ट्रगल है और अगर आपको लग रहा है कि मैं फंस गया हूँ समुद्र के बीच में और शैतान के बीच में, परमेश्वर समुद्र को खोलने वाले, अगर हम विश्वासी रहे, इफ वी रिमेन फेथफुल, क्योंकि ये समय है मिरेकल का समय। आमेन। यही समय है, यही महीना है जिसमें परमेश्वर ने मिस्र देश को तोड़ दिया।
Amen. Amen.
परमेश्वर ने मिस्र देश के दस जो गॉड्स हैं, भगवान थे मिस्र देश के, परमेश्वर ने फाइनली ग्यारह महीने के समय में, फाइनली ये महीने में परमेश्वर ने लास्ट वाला तोड़ के इज़राइल को निकाल दिया वहाँ से, जिस महीने को हम लोग कहते हैं फसह या पासओवर का समय। आमेन। हम लोग कुछ और बिब्लिकल इवेंट्स जो हुआ है, कुछ चीजें जो हुआ था ये महीने में हम लोग जल्दी से देखने वाले हैं। वो मैं, मैं आपके आपकी स्क्रीन पे मैं दिखाने वाला हूँ।
कुछ कुछ चीजें हम लोग देखते हैं कल्चरल के हिसाब से, नॉट ओनली कल्चर लेकिन हिस्टोरिकल बुक्स जो बाइबल में नहीं है, और वो है कि कहला, कहा जाता है according to the Talmud, the Jewish Talmud ये कहता है कि पहला निसान को या फर्स्ट अबीब को, means the first day of the year, Abraham, Isaac और याकूब तीनों वही दिन पे मर गए थे। All three died on the same day. Of course same year में नहीं, अलग-अलग साल में, लेकिन दिन वही था। हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स के अनुसार सातवें दिन पे, ये महीने के सातवें दिन पे यहोशुआ ने दो स्पाइस या दो जासूस को भेजा यरीहो के, यरीहो में कि जाके देखो यरी-, यरीहो के बारे में। इस महीने के दसवें दिन पे हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स के अनुसार, अगेन मैं, मैं कह रहा हूं कि ये बाइबल में नहीं, नहीं लिखा है, लेकिन ये हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स में लिखा है जो बहुत एक्यूरेट हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स है। दसवें दिन पे मिरियम, जो मोशे की बड़ी बहन, वो मर गई इस दिन पे। इस दिन के पंद्रहवें दिन पे इत्साक का पैदाइशी हुआ। Fifteenth of Nisan was the birthday of Yitzhak. और इत्साक कौन था? इत्साक था प्रॉमिस्ड सन। परमेश्वर ने जो वा-, वादा किया था अब्राहम को, जो बेटा वादा किया था, पंद्रहवें दिन पे, इस महीने के पंद्रहवें दिन पे वो पैदा हुआ। It was his birthday. सोलहवें दिन पे बाइबल में लिखा है कि इज़राइल के लोग ने माना खाना बंद किया। अभी बाइबल ने में डेट नहीं लिखा है, लेकिन बाइबल में ये फैक्ट लिखा है। लेकिन हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स के अनुसार ये सोलहवें दिन पे हुआ था, यही मैंने की। बाइबल में लिखा है कि सत्रह, अब ये बाइबल में लिखा है, ओके, सत्रहवें दिन पे the ark stopped upon Mount Ararat. कौन सा आर्क? नुआ। नुआ का जो आर्क था अरारात पहाड़ पे सत्रह दिन पे, इस महीने के सत्रह दिन पे स्टॉप हुआ। ये महीना है बिब्लिकल न्यू ईयर, नया न्यू ईयर। यही महीने में आरोन जो नबी था, नॉट नबी सॉरी, मुख्य याजक था, उसका ऑर्डिनेशन इसी महीने में हुआ, जो हम लोग देखते हैं लेवी के किताब में। यही महीने में यीशुआ मसीहा ने लाजरस को छन से जिला दिया। एंड सबसे ब्यूटीफुल चीज है, ये महीने में प्रभु यीशु मसीह मरे, ये महीने में प्रभु यीशु मसीह जी उठे। आमेन।
Amen.
आमीन, आमीन।
ओके, अब हम लोग थोड़ा इस समय के बारे में और बात करेंगे कि इस समय में हम लोग जब जा रहे हैं पासओवर के समय में, फसह के समय में, तो फसह क्यों इतना महत्वपूर्ण है हम लोग सबके लिए। और वो हम लोग देखते हैं कि निर्गमन 12 और 11 वचन में, 12 अध्याय 11 वचन में हम लोग देखते हैं कि परमेश्वर यहाँ पे कह रहे हैं कि ये किसका फसह है? इज़राइल का है क्या? नहीं। यहूदी का है क्या? नहीं। मोशे का था? नहीं। आरोन का था? नहीं। परमेश्वर कह रहे हैं it is the Lord's Passover. अगर सिस्टर संगीता आप पढ़ लेंगे इस वचन को तो बहुत ही अच्छा होगा। निर्गमन 12 अध्याय और 11 वचन।
जी। और उसके खाने की यह विधि है, कमर बांधे, पाँव में जूती पहने और हाथ में लाठी लिए हुए उसे फुर्ती से खाना, वह तो यहोवा का पर्व होगा।
किसका पर्व? यहोवा का पर्व, किसी मनुष्य का नहीं, कोई देश का नहीं, परमेश्वर का।
यहोवा।
हम लोग देखते हैं लूक की किताब में, Luke chapter 2 and verse 41, कि हम लोग देखते कि यीशु मसीह ने इस पर्व को अपने बचपन से उन्होंने पाला। He observed this from his childhood. और हर एक विश्वासी को ये, ये क्लैरिटी, मन में ये क्लैरिटी ऑफ थॉट होना चाहिए कि हमारा जो श्राप जो परमेश्वर ने उठा लिया अपने, अपने शरीर पे, हमारा श्राप जो उठाया गया, हमारा जो उद्धार हुआ, आज सैल्वेशन, वो डायरेक्ट कनेक्शन है पासओवर के साथ, जिसको हिब्रू में कहते हैं पेसाक। डायरेक्ट कनेक्शन है ये, क्योंकि पासओवर के दिन प्रभु यीशु मसीह मरे, जो आ, ये साल में 22 अप्रैल को है। क्यों ये पर्व हमारे लिए इंपॉर्टेंट है? क्योंकि प्रभु ने खुद कहा, remember me, do this in remembrance of me. उन्होंने जब पासओवर का जो खाना खाया अपने शिष्यों के साथ, उस खाना खाते वक्त उन्होंने रोटी लिया, तोड़ा और उन्होंने कहा ये मेरा शरीर है, जिसको जो, जो ब्रेड, अनलिवन ब्रेड उन्होंने तोड़ा, ये मेरा शरीर है। उन्होंने ग्रेप जूस लिया और कहा दिस इज माय ब्लड, ये मेरा लहू है जिसको बहा गया तुम्हारे लिए। कौन से दिन पे ये पासओवर का मील था, ये पासओवर का खाने का समय था, जो जिसको हम लोग कहते हैं पासओवर सेडर।
निर्गमन के बारह अध्याय और चौदह वचन में लिखा है कि इस पर्व को आपको हमेशा के लिए याद रखना है। You are to remember this forever. यहाँ पे नहीं लिखा है कि जब मसीह आएँगे तब आप भूल जाओगे इसको, लेकिन यहाँ पे कह रहा है कि आप हमेशा सर्वकाल के लिए, लेओलाम हिब्रू में, forever it is to be kept. ये इतना इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है और ये फेस्टिवल के वजह से ये महीना हमारे लिए इतना महत्वपूर्ण है। हम लोग देखते हैं पहले कुरिन्थियंस के किताब में और वो पांचवा अध्याय और सात और आठ वचन में अब पौलुस यहाँ पे बात कर रहा है और पौलुस कह रहा है, for Christ our Passover is sacrificed for us, therefore let us keep the feast. आप पढ़ लेंगे क्या सिस्टर प्लीज, सात और आठवां वचन, पहला कुरिन्थियंस पाँच अध्याय जो स्क्रीन पे है, सात और आठ।
जी। पुराना खमीर निकालकर अपने आप को शुद्ध करो कि नया गूंधा हुआ आटा बन जाओ, ताकि तुम अखमीरी हो, क्योंकि हमारा भी फसह जो मसीह है बलिदान
सिस्टर एक मिनट प्लीज, एक मिनट प्लीज। हमारा भी फसह जो मसीह है, हमारा भी फसह, our Passover which is the Messiah, Christ, Messiah, our Passover. Okay, आगे पढ़ लीजिए।
जी बलिदान हुआ है। इसलिए आओ हम उत्सव में आनंद मनावे, न तो पुराने खमीर से और न बुराई और दुष्टता के खमीर से, परंतु सीधाई और सच्चाई की अखमीरी रोटी से।
आमेन। तो यहाँ पे पौलुस लिख रहा है, किसको लिख रहा है?
आमीन।
पहली बात यह है, ये समझना जरूरी है। पौलुस किसको लिख रहा है? पौलुस जो जिसको किताब या या पत्र लिख रहा है वो है कुरिन्थियन चर्च। कुरिन्थियन, पूना में एक क्लब है जिसको कहते हैं कुरिन्थियन क्लब, और आ, मैं जा चुका हूँ वो क्लब में, एक दो प्रोग्राम्स, एक शादी के लिए भी गया था मैं वहाँ पे। और उस क्लब का जो डेकोरेशन अगर देखेंगे ना, पूरा जो डेकोरेशन है वो उन लोग ने आ, बनाया है उस समय के अनुसार, जो ग्रीक कल्चर के अनुसार उन लोग ने बनाया है, यूनानी कल्चर के अनुसार। क्योंकि जो ग्रीक यूनानी कल्चर था उसमें बहुत से, it's, it's called the pan, in English they say the pantheon of gods, मतलब उनके मल्टीपल गॉड्स थे।
और हर एक गॉड का कोई फंक्शन था या कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी था। कुरिन्थियन क्लब में आप जाओगे ना तो हर हर एक हिस्से में आप देखोगे एक मूर्ति, दूसरा मूर्ति, जो उन लोग कोशिश करे दिखाने की कि कुरिन्थ का समय, कुरिन्थ का कल्चर कैसा होता था। अब पौलुस ऐसे लोग को पत्र लिख रहा है। कुरिन्थियंस जो थे वो यहूदी नहीं थे, वो जेंटाइल्स थे। Greece, it was in Greece. और पौलुस उनको कह रहा है, उनको कह रहा है कि देखो मसीह हमारा फसह हमारे लिए बलिदान हो चुका है, तो आप इस उत्सव को मनाओ। कौन से उत्सव को? फसह के उत्सव को। मतलब पौलुस यहूदी को नहीं कह रहा है, पौलुस जेंटाइल को कह रहा है कि आपने मसीह को अपनाया, मसीह आपका फसह बन गया है और इसलिए आप फसह के त्योहार को आप मनाओ। He is instructing Gentiles to celebrate the Passover. और ये पत्र पॉल ने लिखा करीब 20 साल के बाद प्रभु यीशु मसीह के मरने, जी उठने और स्वर्ग में जाने के बाद, करीब 20 साल के बाद पौलुस लिख रहे हैं। मतलब अगर परमेश्वर को इस, इस, अ, फसह के त्योहार को रद्द करना था तो पौलुस ये बात लिखता भी नहीं था यहाँ पे। लेकिन पौलुस कह रहा है कि आपको जरूर इस फसह त्योहार को मनाना है। और फिर पौलुस कह रहा है कि आप किस तरीके से इसको मनाओ, और उसको हम लोग दोबारा पढ़ेंगे और एक बार, ताकि हमारे अंदर वो ठीक से जाए इस बात को। पौलुस कह रहा है कि आप इस तरीके से मनाओ, ना तो पुराने खमीर के साथ, ना तो बुराई के दुष्टता के साथ, परंतु सीधाई और सच्चाई की अखमीरी रोटी से। देखिए, हम लोग सब कुछ कर सकते हैं ठीक से, अखमीरी रोटी ला सकते हैं, मटन ठीक से ला सकते हैं, सब कुछ ला सकते हैं, बिटर हर्ब्स वगैरह, लेकिन हमारा दिल में अगर कपट है, दिल में एक खोट है, दिल में नफरत है लोगों के विरुद्ध, दिल में गुस्सा है लोगों के विरुद्ध, पौलुस कह रहे हैं इससे अच्छा मत ही करो, इट्स बेटर. अगर आप कर रहे हो, आप ठीक से करो, प्यार से करो, पुराने बात को हटा दो क्योंकि वो खमीर है, लेकिन सिधाई और सच्चाई की अखमीरी रोटी के साथ इसको मनाओ। आमेन। देखिए, अगर इसको हम लोग देखेंगे ना तो एक्चुअली ये जो समय है ना, एक बहुत ही सुंदर समय है जिसमें परमेश्वर एक शुद्धता हमारे अंदर लेके आ रहे हैं। परमेश्वर जो परमेश्वर ने ऑलरेडी किया है क्रूस पे, अब परमेश्वर हमें कह रहे हैं कि अब तुम्हारा समय है, तुम करो इसको मेरी याद में। जब प्रभु ने कहा, प्रभु हमें क्या कह रहे हैं कि खमीर तुम्हारे अंदर जो है ना, बहुत डेंजरस चीज है, उसको तुम बेटा हटा दो, उसको तुम बिल्कुल हटा दो, खत्म कर दो और मनाओ मेरे याद में बिना खमीर के साथ। सैंक्टिफिकेशन इसी को कहते हैं कि हम हम अलग हो रहे हैं, हम दुनिया के लोग के जैसे नहीं है, हमारे अंदर वो क्रोध नहीं है जैसे दुनिया के लोग के अंदर है, हमारे अंदर वो अनफॉरगिवनेस नहीं है जैसे दुनिया के लोग के अंदर है, हमारे अंदर वो दुष्ट जो विचार है नहीं है जो दुनिया के अंदर के लोग के अंदर है। हम ऐसे एक्टिविटीज, हम ऐसी चीजें करते ही नहीं है जो दुनिया के लोग करते हैं। जो दुनिया के लोग चीटिंग करते हैं वो हम लोग करते नहीं है, क्योंकि हमारे अंदर अखमीरी रोटी है। खमीर को हटा दो। और इस समय में हम लोग को खमीर हमारे घरों से, परिवार से और जिंदगी से भी निकालना है। इन द जूइश प्रैक्टिस, यहूदी प्रैक्टिस में इस समय में खमीर हटा देते हैं। उन लोग खोजते हैं, और ये एक थोड़ा एक मजे का भी समय है। घर में बच्चों को कहा जाता है कि किचन में जाओ, बेडरूम में जाओ, हॉल में जाओ, हर जगह जाओ और ढूंढो खमीर को, खमीर को निकालो और खमीर को निकाल के फेंक दो, क्योंकि चौदहवें दिन तक आपको खमीर निकालना है, क्योंकि चौदहवें दिन पे हम लोग पासओवर फसह सेलिब्रेट करने वाले हैं। लेकिन आप आत्मिक रूप में अगर आप इसको सोचेंगे या इसके इसके बारे में आप सोचेंगे तो खमीर होता क्या है, और पौलुस हमें डिस्क्राइब करता है, पौलुस हमें बताता है, यीशु मसीह ने भी बताया हमें कि खमीर क्या होता है। खमीर होता है पाप, क्योंकि खमीर से जो आटा जो है ना वो फूल जाता है, और पाप से क्या होता है ना, हम लोग फूल जाते हैं, मोटे हो जाते हैं इन द स्पिरिट, स्पिरिचुअल में चर्बी, चर्बी जब लगता है ना, खमीर जब आता है, फूल जाते हैं हम लोग, फूल जाते हैं। प्राइड, प्राइड इतना आ जाता है ना कि सॉरी बोला नहीं जाता है किसी को, माफ नहीं कर सकते हम लोग किसी को, क्रोध आ जाता है बहुत जल्दी से, बदला लेने की, की, की जो डिजायर होता है हमारे अंदर होता है। हम लोग खुश हो जाते हैं जब कोई किसी के साथ गड़बड़ हो रहा है या गलत हो रहा है। हम लोग लड़ते हैं जल्दी किसी के साथ, लोगों के साथ। अशुद्धता हमारे अंदर आता है, गालियां आते हैं हमारे अंदर, गलत चीजें हम लोग करते हैं, हिपोक्रेसी हो जाता है, दुनिया के जैसे हम लोग बन जाते हैं। ये सब है खमीर। और ये समय में जब हम लोग पासओवर की तैयारी में हैं, खमीर हटाना बहुत जरूरी होता है हमारी जिंदगी में। खमीर को हटाओ, मोर देन एनीथिंग एल्स हमें खमीर हटाना जरूरी है हम लोग की जिंदगी में। जो पाप है और जो जिसको कहते हैं ना the work of the flesh, जो जो हमारे नेचुरल डिजायर्स है कि हम लोग या ये करें वो करें, वो actually work of the flesh है। और परमेश्वर कहते हैं कि the work of the flesh and the work of the spirit बहुत ही अलग है, बहुत ही अलग है। और इस समय में हम लोग ये बात को याद रखें कि यही महीने में प्रभु यीशु मसीह मर गए। कलवरी पे यीशु मुआ जो हम लोग गाते हैं, यही महीने में हुआ, Nisan महीने में, अबीब महीने में, यही महीने में हमारा छुटकारा हुआ। लेकिन हम याद करें उस छुटकारे को, जब हम लोग एक्चुअली बॉर्न अगेन हो गए थे तो कितना आ, कितना जान था हमारे अंदर, कितना खुशी था हमारे अंदर। हम लोग जाते थे लोगों के पास, I am born again. कोई बाइबल का नॉलेज नहीं था, लेकिन क्या था हमारे अंदर? वो जॉय था कि परमेश्वर ने हमें नया जीवन दे दिया। कहाँ गया वो? इस समय में हम लोग उसको याद करें कि यही समय के वजह से, फसह के वजह से हम लोग यहाँ पे हैं। यस, हम लोग तीन साढ़े तीन हजार साल पहले का जो फसह हुआ था वो याद करें, जब परमेश्वर ने इज़राइल को बाहर लेके आए मिस्र देश से, दो हजार साल पहले जो फसह हुआ कलवरी पे, वो याद करें कि हमारे दिल में प्रभु यीशु मसीह आए, हमारे पाप को क्षमा किया। और इसलिए पौलुस कहता है गलतियों दो और बीस में, ब्यूटीफुल वर्स, ब्यूटीफुल वर्स, वो कहता है मैं मसीह के साथ क्रूस पर चढ़ाया गया हूं। I have been crucified with the Messiah. अब मैं जीवित नहीं रहा, पर मसीहा मुझमें जीवित है। It's no longer I who live, hallelujah, but Christ lives in me.
Amen.
मसीह मेरे अंदर जीता है अभी। और जो जिंदगी मैं जी रहा हूं शरीर में, विश्वास के द्वारा जी रहा हूं परमेश्वर के पुत्र के साथ। आमेन। जिसने मुझसे प्रेम किया और मेरे लिए उन्होंने अपने जान गवाई।
Amen.
Oh, what a beautiful verse. जब हम लोग फसह का त्योहार के समय में हैं, अगर ये वचन हमारे सामने नहीं है तो बाकी कोई भी चीज हम लोग कर रहे हैं ना, उसका कोई भी वैल्यू नहीं है। अगर हम मरे नहीं हैं, अगर हम लोग अभी भी जी रहे हैं, अगर अभी भी हमारे अंदर वो पुरानी बात है, तो फसह का मीनिंग आया नहीं हमारे अंदर, वो रेवलेशन आया नहीं हमारे अंदर। हम लोग कर रहे हैं तो कर रहे हैं, लेकिन अगर रेवलेशन के साथ कोई भी चीज करे ना, कि परमेश्वर का रेवलेशन, नॉलेज, ब्लेसिंग आया हमारे अंदर और हम सही में मसीह की तरह बन रहे हैं, जैसे पौलुस कह रहा है I am crucified, मैं मर चुका हूं, मैं मैं नहीं हूं। आप आके मुझे थप्पड़ भी मारो ना, मैं मैं नहीं हूं अभी, I am I am dead. मुझे आप इंसल्ट भी करो ना, मैं मर गया हूं यार। निकी निकी नहीं रहा, विनोद विनोद नहीं रहा।
संजय अलाट संजय नहीं रहा, हम लोग मर गए। पास्टर सनी चंद्रा सनी चंद्रा नहीं रहे। अगर आपने उनका एक बार आपको सुनना चाहिए उनके टेस्टिमनी, जब वो जब वो चाकू लेके घूमते थे अपने यूथ के समय में, और वो खुद कहते हैं हमें एज अ फैमिली, बनी जॉन्टी, मुझे सब कहते हैं I am no longer the same, मैं मर चुका हूँ। और हम लोग हम लोग सब अपने जिंदगी के बारे में हम लोग कह सकते हैं I am dead. और पासओवर का ये मीनिंग है, Passover means I am forgiving. जैसे मसीह क्रूस पे थे, पहले शब्द उन्होंने क्या कहा? फादर फॉरगिव देम, पिता उनको माफ करो। यही समय में, यही महीने में उन्होंने कहा। अगर ये हमारे अंदर नहीं है, हम लोग क्या कर रहे हैं? And I appeal to everybody कि जब हम लोग फसह के त्योहार का प्रिपरेशन कर रहे हैं, हम लोग ढूंढे कि हमारे अंदर अगर कोई खमीर है, हमारे परिवार में कोई खमीर है, तो हम लोग निकाले। पहले योहान की किताब में हम लोग देखते हैं, पहला योहान पहला अध्याय आठ और नौ वचन के, अगर हमने कहा कि हमारे अंदर पाप नहीं है तो हम लोग खुद को ही धोखा दे रहे हैं। लेकिन यदि हम अपने पाप को माने और कबूल करें, क्षमा मांगे उनसे, तो वो जरूर हमें शुद्ध करेंगे। ये योहान लिख रहा है किसको? बिलीवर्स को लिख रहा है, क्योंकि पाप क्षमा हमारा होना है रोज रोज, और पासओवर हमें रोज रात करना है, ऑफ कोर्स रोज याद करना है, लेकिन एक समय भी होता है उसका, और ये समय है जब हम लोग आ रहे हैं उसमें। So I will end with this कि पासओवर का जो फेस्टिवल का सेलिब्रेशन या उसका ऑब्जर्वेशन, सेलिब्रेशन एक तौर से खुशी का, लेकिन उसका मीनिंगफुल स्पिरिचुअल ऑब्जर्वेशन हम लोग करने वाले हैं। एंड बाईस अप्रैल को होगा। आपकी स्क्रीन पे जो आइटम्स हैं मैं अभी एक्सप्लेन नहीं करूँगा, लेकिन आप अगर स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं तो ये आइटम्स Passover सेडर मील में इसका इस्तेमाल होता है, और हर एक चीज का एक स्पिरिचुअल आत्मिक मीनिंग होता है इसका। हर एक चीज का एक आत्मिक मीनिंग होता है। अगर हर घर में तैयारी होगा इसका, बहुत ही बढ़िया होगा। पास्टर सनी चंद्रा इसके बारे में और भी डिटेल में इसका अनाउंसमेंट करेंगे ये हफ्ते में और नेक्स्ट हफ्ते में भी। लेकिन इसी के साथ हम लोग एंड करेंगे कि हम लोग कहें पौलुस के साथ कि देखो मसीह हमारा हमारा फसह बलिदान हो चुके हैं और इसलिए हम लोग मना रहे हैं। ही डाइड, ही रोज, रेजरेक्ट हुए और अभी पिता के साथ हैं। लेकिन हम उनके साथ हम मर चुके हैं, अब हम नहीं रहे, लेकिन हम मसीह में जी रहे हैं उनके द्वारा और उनके जैसा हमारी जो चरित्र है उनके जैसा ही बना है। May my character be like the character of the Messiah.
धन्यवाद और सबको शबात शलोम।
Shabbat Shalom brother.
Shabbat Shalom.
Shabbat Shabbat Shalom. I am sure आज का message plain and simple and clear सबको समझ में आया है। Very very simple, very slow, very clear.